मित्रों, Congress का फॉर्मूला है हिंदू समाज को बांटो, मुस्लिमों को वोट जिहाद और भड़काकर बहकाकर एक करो और मोबिलाइज करो, पोलराइज करो। और Congress की ये जो रणनीति है वो लगातार अपनाते हुए कभी हिंदू समाज को जाति पर, कभी हिंदू समाज को भाषा पर बांटती है। पर यही Congress पार्टी जो चोला और हिजाब पहनकर आती है कि मैं सामाजिक न्याय, सामाजिक जन कल्याण, गरीब के साथ, वंचित के साथ, शोषित के साथ, पीड़ित के साथ, अति पिछड़े के साथ हूं, वो अपना मुंह नहीं खोलती है जब मुस्लिम समाज में सबसे ज्यादा भेदभाव जाति और क्लास और वर्ग के नाम पर होता है। पिचासी फीसद पसमांदा समाज के बारे में आज तक Congress ने कभी अपना मुंह नहीं खोला है। कुछ पांच छह फीसद मुस्लिम को लेकर जो अपर क्लास अपर कास्ट है उनके साथ मिलकर लगभग पिचासी नब्बे फीसद का अधिकार मारने का कुकर्म Congress पार्टी ने किया है। और वोट बैंक के नाम पर केवल हिंदुओं का, आरएसएस का, बीजेपी का डर दिखाकर मुसलमानों को एकजुट करके उनका वोट लेने का प्रयास Congress ने लगातार किया है। यदि Congress को सच में पिछड़े अति पिछड़े समाज की चिंता होती तो Congress बताए जिस पसमांदा समाज को पांच छह percent upper class upper caste Muslim Syed अपने साथ बैठने नहीं देते, अपने साथ घुल मिलने नहीं देते, अपनी बिरादरी में शादी नहीं करने देते, अपने साथ कभी उनको उठ बैठ कर बिजनेस करने नहीं देते, ऐसा जो एक लगभग जातिगत भेदभाव, लगभग वर्गीय भेदभाव, ऐसा अस्पृश्यता का भेदभाव जो पसमांदा समाज हर रोज सहन करता है, उसके विषय पर Congress पार्टी ने एक शब्द नहीं बोला है और ना Congress पार्टी कभी बोलेगी, क्योंकि Congress चाहती है, इंडी अलायंस चाहती है कि वोट जिहाद के नाम पर सारे मुस्लिम एक हो जाए। क्या ऐसा है? अगर ऐसा होता तो शिया सुन्नी के झगड़े नहीं होते। अगर ऐसा होता तो जो अलग-अलग फिरके अलग-अलग देशों में, मुस्लिम बाहुल देशों में लड़ते रहते हैं, वो नहीं होता। और भारत में जो 85-90% जो मेजोरिटी है, जो पसमांदा है, उनके बारे में कभी Congress ने एक शब्द नहीं बोला है। जो भी फायदा, जो भी लगभग लाभ देना है, वो केवल पांच छह फीसद मुस्लिम समाज के अपर कास्ट लोगों को ही Congress ने दिया है। और यही Congress हिंदू समाज में तो जाति जाति करती है, यही Congress हिंदू समाज को कभी जाति के आधार पर, कभी भाषा के आधार पर बांटने के लिए एक टांग से खड़ी हो जाती है। पर जो सैयद के द्वारा पसमांदा समाज पे अत्याचार और डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है। मैं नहीं कहता सब जगह सब लोग करते हैं, पर यह होता है और ये हकीकत है। इस पर एक शब्द नहीं बोलती Congress. Congress मुस्लिम समाज के लिए कुछ नहीं करना चाहती, केवल गरीबी, दंगा और गुर्बत देना चाहती है। इसीलिए केवल भावनात्मक मुद्दों पर भड़काती है Congress. कभी वो यूसीसी पर भड़काती है, कभी सीएए पर भड़काती है, कभी दूसरे मुद्दों को लेकर वक्फ के नाम पर भड़काती है। Congress ने कभी मुस्लिमों के लिए टॉयलेट, घर, बैंक अकाउंट या उनकी आर्थिक सामाजिक चीजों को सही करने का कभी भी संकल्प नहीं लिया है। आप देख सकते हैं गुजरात के मुसलमान और बंगाल के मुसलमान, गुजरात में तो लगातार जो है भाजपा की सरकार रही, पर वहां के मुसलमान चाहे फाइनेंशियल इंक्लूजन हो, हेल्थ के इंडाइस हो, एजुकेशन के इंडाइसेस हो, पब्लिक सेक्टर जॉब्स में पार्टिसिपेशन हो, वो बंगाल के मुसलमानों से कहीं ज्यादा आगे है। और बंगाल में तो केवल टीएमसी की सरकार, केवल Congress और लेफ्ट की सरकार रही है, वहां पर तो भाजपा कभी नहीं रही है। तो ऐसा क्यों है कि पश्चिम बंगाल के मुसलमान, 25% मुसलमान जो आबादी का हिस्सा है, वो इतने पिछड़े हैं और उनको कोई हिस्सेदारी नहीं मिली है वहां पर। और जहां तक गुजरात की बात है तो गुजरात के 9% मुसलमान बंगाल के मुसलमानों से कहीं ज्यादा आगे। हकीकत तो ये भी है कि आज 80 करोड़ लोगों को राशन मिला है, मोहम्मद और मोहित में अंतर नहीं हुआ। 12 करोड़ नल से जल और टॉयलेट बने हैं, शिल्पा सुल्ताना में अंतर नहीं हुआ। 50 करोड़ लोगों के आयुष्मान कार्ड बने, अकबर और अमित में अंतर नहीं हुआ। कितने करोड़ों लोगों को फायदा मिला है मुद्रा लोन योजना का, स्वनिधि योजना का, अलग-अलग योजनाओं का, और एक भी ऐसा उदाहरण नहीं है देश में जहां पर मोहम्मद और मोहित में कोई भी संस्थागत भेदभाव, इंस्टीट्यूशनल डिस्क्रिमिनेशन किया गया हो। फिर भी मुसलमानों को भड़काने का षड्यंत्र Congress करती है। उनके नेता ने तो ऐसे बयान भी दिए, वोट जिहाद का बयान भी दिया। आपको याद होगा कि किस प्रकार से भड़काने के लिए महबूब अली भी समाजवादी पार्टी के नेता आए थे सामने कि आबादी कैसे बढ़ानी है। ये बातें करके Congress केवल एकजुट करती है मुसलमानों को और केवल भड़काती है, पर Congress पार्टी उनके लिए काम नहीं करना चाहती। और दुख की बात यह है कि हमने देखा है कि कई ऐसे इलाके हैं जहां पर मुसलमानों के घर बने, उन गांवों में 500 वोट थे, पर सारे के सारे वोट केवल और केवल इन भड़काऊ राजनीति करने वाले लोगों को गए, भाजपा को वोट नहीं मिला। हमने देखा है कि धुले की लोकसभा सीट में 5 विधानसभाओं में भाजपा लीड में थी और 36 सीट जो मालेगांव की थी वहां पर 1,90,000 वोट एक मुश्त होकर किस प्रकार से Congress और इंडिया अलायंस को चला जाता है और भारतीय जनता पार्टी वो लोकसभा सीट हार जाती है। इसका मतलब कि गोलबंदी केवल और केवल धार्मिक मुद्दों पर, केवल भावनात्मक मुद्दों पर भड़काकर Congress और उसके साथी दल ले तो लेते हैं, पर वो मुसलमानों की गरीबी की चिंता कभी नहीं करते। मुसलमानों को सबसे ज्यादा काटा मारा गया और खास करके पसमांदा समाज के मुसलमानों को, तो वो Congress के जमाने में, जब हाशिमपुरा, भागलपुर, मेरठ, मलियाना, नेल्ली, ये सारे जलगांव, मुंबई, ये सारे बड़े दंगे हुए, हजारों मुसलमान काटे गए। Congress ने कभी भी न्याय भी नहीं दिया, ना उनको गरीबी गुर्बत से बाहर निकाला। आज भी Congress पार्टी पिछड़ों की बात करती है, पर अपनी ही पार्टी की कुमारी शैलजा के साथ कैसा व्यवहार करती है। राहुल गांधी बोलते हैं आरक्षण समाप्त कर दूंगा। नेहरू जी से लेकर इंदिरा जी, राजीव जी ने आरक्षण के खिलाफ बातें रखी थी और Congress पार्टी इतनी दलित और पिछड़ा वर्ग विरोधी है कि मुस्लिम समाज में भी जो पिछड़ा वर्ग है, मुस्लिम समाज में भी जो वर्ग है जिसमें जातिगत भेदभाव होती है, जिसमें कि जिसको झेलना पड़ता है, अस्पृश्यता जैसे भी कुकर्म जो है झेलने पड़ते हैं, उस पर भी Congress पार्टी एक शब्द नहीं बोलती। ये Congress पार्टी के असली चेहरे को बेनकाब करता है। Congress पार्टी मुस्लिम विरोधी है, Congress पार्टी पिछड़ा विरोधी है और Congress पार्टी केवल हिंदुओं को बांटने के लिए जाति का कार्ड लाती है और मुसलमानों को भड़काकर एक कर देती है।